हेलो बच्चों, मैं SantoshKumar और आज मैं आपके सामने में जो चैप्टर लेकर के आ रहा हूँ उसका नाम है Ek Kahani Yeh Bhi. तो Ek Kahani Yeh Bhi, इसकी लेखिका हैं श्रीमती Mannu Bhandari. तो मेरा मानना है कि हम लोग उनकी इस रचना को पढ़ने से पहले एक बार जरा सा उनके बारे में जान लें कि आखिर उनका जन्म कहाँ हुआ था, उनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ हुई है और किस तरीके से उन्होंने लेखन के क्षेत्र में काम किया है, क्या-क्या लिखा है उन्होंने, क्या-क्या उनकी उपलब्धियाँ रही हैं, क्या-क्या सरकार की तरफ से उन्हें सम्मान वगैरह दिया गया है, हैं? तो ये पढ़ते हैं पहले। तो Mannu Bhandari जी का जन्म सन 1931 में गांव भानपुरा, जिला मंदसौर, मध्य प्रदेश में हुआ, परंतु उनकी इंटर तक की शिक्षा दीक्षा हुई राजस्थान के अजमेर शहर में। तो बच्चों ऐसा होता है ना कि अगर पेरेंट्स का ट्रांसफ़र हो तो बच्चों को उनके साथ-साथ में जाना होता है, तो ऐसा कुछ हुआ होगा, हो सकता है। तो बाद में उन्होंने हिंदी में एमए किया, दिल्ली के मिरांडा हाउस कॉलेज में अध्यापन कार्य, अध्यापन कार्य समझ रहे हो ना आप, अध्ययन और अध्यापन, अध्यापन का मतलब है पढ़ाना, तो कॉलेज में पढ़ाना, आई मीन प्रोफेसर का काम किया होगा उन्होंने। तो उससे अवकाश प्राप्ति के बाद, रिटायर होने के बाद आजकल वो दिल्ली में रह करके स्वतंत्र लेखन का काम कर रही हैं। तो ऐसा तो इसमें बताया गया है, but I will have to check that, मुझे एक बार चेक करना होगा कि क्या अभी भी वो जीवित हैं, क्योंकि हो सकता है इसमें जो लिखने का साल रहा है वो पहले का होगा। I will update you about it. तो स्वातंत्र्योत्तर हिंदी कथा साहित्य की प्रमुख हस्ताक्षर Mannu Bhandari की प्रमुख रचनाएं हैं एक प्लेट सैलाब, मैं हार गई, यही सच है, त्रिशंकु, ये सब के सब कहानी संग्रह हैं। आपका बंटी और महाभोज ये उपन्यास है। इसमें से मुझे याद है कि आपका बंटी ये जो उपन्यास है बहुत ही पॉपुलर रहा है। इस पर मुझे लगता है कुछ फिल्में या कुछ टीवी सीरियल्स वगैरह भी बनाए गए हैं। इसके अलावा उन्होंने फिल्म और टेलीविज़न धारावाहिकों के लिए भी पटकथाएं भी लिखी हैं। स्क्रीन प्ले राइटर का काम भी उन्होंने बखूबी किया है, है ना। उनकी साहित्यिक उपलब्धियों के लिए हिंदी अकादमी के शिखर सम्मान सहित उन्हें अनेक पुरस्कार प्राप्त हो चुके हैं, जिनमें भारतीय भाषा परिषद, कोलकाता, राजस्थान संगीत नाटक अकादमी, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के पुरस्कार शामिल हैं।
Mannu Bhandari की कहानियां हों या उपन्यास, उनमें भाषा और शिल्प की सादगी तथा प्रामाणिक अनुभूति मिलती है। उनकी रचनाओं में स्त्री मन से जुड़ी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति भी देखी जा सकती है और ये एक बहुत ही खास बात है। आ, मुझे लगता है उनकी जो रचना है मैं हार गई, एक प्लेट सैलाब, इसमें कुछ स्त्री मन से जुड़ी अनुभूतियों के बारे में ही चर्चा होगी या उससे प्रेरित कहानी कथानक का ही रूप रखा होगा इन्होंने। तो यहाँ जो हम उनका, उनकी लिखी हुई ये रचना पढ़ रहे हैं, Ek Kahani Yeh Bhi, एक्चुअली में ऐसा लगता है जैसे कि ये उनकी आत्मकथा का, उनकी ऑटोबायोग्राफी का एक छोटा सा हिस्सा है। एक मिनट के लिए मैं ये बताना चाहूँगा कि बायोग्राफी और जीवनी, मेरा मतलब है आत्मकथा और जीवनी में क्या अंतर है। तो आत्मकथा वो रचना होती है जब कोई व्यक्ति अपनी कहानी, अपने जीवन की कहानी खुद ही लिखता है, और आ, जीवनी वो होती है जो उस व्यक्ति के मरणोपरांत या उसके जीवन काल में ही कोई दूसरा व्यक्ति उनसे पूछताछ करके उनके इंटरव्यू के आधार पर उनकी जो डिटेल्स प्रोवाइडेड है, अवेलेबल है, उसे ढूंढ करके रिसर्च करके लिखता है। तो आत्मकथा खुद की लिखी हुई कहानी हो गई और जीवनी हो गई किसी दूसरे ने आपकी कहानी लिखी हो। तो Ek Kahani Yeh Bhi, इसके संदर्भ में सबसे पहले हम लोग ये जान लें कि Mannu Bhandari ने पारिभाषिक अर्थ में कोई सिलसिलेवार आत्मकथा नहीं लिखी है। उन्होंने आत्मकथ्य में उन्होंने उन व्यक्तियों और घटनाओं के बारे में लिखा है जो उनके लेखकीय जीवन से जुड़े रहे हैं। अच्छा अच्छा तो इसका मतलब है साहित्य के सफ़र में उनके जो संगी साथी रहे हैं आ, उनके बारे में कुछ चीज़ें लिखी होंगी। कुछ उन्होंने अपने बचपन के बारे में, किशोर जीवन से जुड़ी घटनाओं के साथ साथ में उनके पिताजी, उनकी कॉलेज की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का व्यक्तित्व विशेष तौर पर उभर करके आया है, जिन्होंने आगे चल करके उनके लेखकीय व्यक्तित्व के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो बच्चों, ऐसा होता है ना कि आपका व्यक्तित्व कैसा होता है, आपके माता-पिता के जैसा हो सकता है, उनसे अभिप्रेरित हो सकता है, या जिंदगी में पढ़ाई के दौरान, करियर के दौरान जिंदगी में आ, जैसे कोई अच्छे टीचर मिले हों जिनसे आप बहुत ज़्यादा प्रभावित रहे हों, कॉलेज के समय में या काम करने के समय में कार्यस्थल पर किसी सीनियर की भूमिका से आप बहुत ज़्यादा प्रेरित रहे हों, तो ये सब के सब लोग कहीं ना कहीं आपकी पर्सनालिटी को बनाने में आपकी मदद करते हैं, ये प्रभाव तो डालते ही हैं। तो लेखिका ने यहाँ बहुत ही खूबसूरती से साधारण लड़की के असाधारण बनने के प्रारंभिक प्रभावों को, पड़ावों को प्रकट किया है। मैंने प्रभाव कहा था, एक्चुअली में ये पड़ाव, there are stoppage होता है ना, स्टेशंस। ट्रेन से हम लोग सफ़र करते हैं तो हमारी मंजिल कहीं और होती है, लेकिन रास्ते में भी स्टेशन होते हैं जहाँ पर हम कभी-कभी थोड़ी देर के लिए रुकते हैं।
तो इन्होंने क्या लिखा है? लड़की के, एक साधारण लड़की के असाधारण बनने की कहानी, Ek Kahani Yeh Bhi. सो सन छियालीस सैतालीस की आज़ादी की आंधी ने मन्नू जी की, मन्नू जी को भी अछूता नहीं छोड़ा है। छोटे शहर की युवा होती लड़की ने आज़ादी की लड़ाई में जिस तरह भागीदारी की, उसमें उसका उत्साह, ओज, संगठन क्षमता और विरोध करने का जो तरीका देखते ही बनता है, ये सारी चीज़ें अभी हम लोग पढ़ेंगे उनकी रचना में, जिनका नाम है Ek Kahani Yeh Bhi. तो बच्चों यहाँ से अब हम लोग उनकी ये लिखी हुई कहानी, मेरा मतलब है ये चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं कि आखिर Mannu Bhandari जी ने क्या-क्या बातें बताई हैं। तो वो लिखती हैं कि जन्मी तो मध्य प्रदेश के भानपुरा गांव में थी, लेकिन मेरी यादों का सिलसिला शुरू होता है अजमेर के, अजमेर के ब्रह्मपुरी मोहल्ले के उस दो मंजिला मकान से जिसकी ऊपरी मंजिल में पिताजी का साम्राज्य था, जहां वे निहायत अव्यवस्थित ढंग से, अनऑर्गेनाइज तरीके से फैली बिखरी पुस्तकों, पत्रिकाओं और अखबारों के बीच या तो कुछ पढ़ते रहते थे या फिर डिक्टेशन देते रहते थे। तो बच्चों ये जो पहले पैराग्राफ में जो दो चार पंक्तियां लिखी हैं, इससे ये समझ में आता है कि लेखिका Mannu Bhandari जी को ब्रह्मपुरी मोहल्ले अजमेर के जगह में रहने से पहले भानपुरा गांव में जो उनका जन्म हुआ था या भानपुरा गांव में जो भी समय बीता है उसके बारे में उन्हें कुछ ज़्यादा याद नहीं है। लेकिन राजस्थान के अजमेर में जब वो उस दो मंजिला मकान में रह रही थी तो वहाँ से उनकी यादें अभी भी ताज़ा हैं, जिनमें से कुछ स्मृतियों को उन्होंने लिखा है। और उन्होंने अपने पिताजी के बारे में क्या लिखा है कि उस दो मंजिला मकान की ऊपरी मंजिल में उनके पिताजी का साम्राज्य था। और जो बातें लिखी हैं इसका मतलब ये है, ये भी साबित होता है कि उनके पिताजी को भी लिटरेचर से, पढ़ने पढ़ाने से, साहित्य से काफ़ी लगाव रहा है। ठीक है, तो आगे लेखिका लिखती हैं कि नीचे हम सभी भाई बहनों के साथ में रहती थी हमारी बेपढ़ी लिखी व्यक्तित्वहीन माँ। उन्होंने माँ के बारे में क्या लिखा है? बेपढ़ी लिखी, है ना, उनकी माँ हो सकती है, हो सकता है कि अनपढ़ रही हूँ। और व्यक्तित्व विहीन, इस शब्द पर मैं ज़्यादा जोर नहीं दूंगा। आ, माँ के बारे में तो अच्छी ही बातें कहनी चाहिए ना। सो सवेरे से शाम तक हम सब की इच्छाओं और पिताजी की आज्ञाओं का पालन करने के लिए सदैव तत्पर। लेकिन ऐसा भी होता है कि माँ का हृदय अपने पति की सेवा में, अपने बच्चों की सेवा शुश्रूषा पालन पोषण में माँ कहीं ना कहीं खो जाती है। उसकी अपनी पर्सनालिटी कहीं दिखती ही नहीं। वो होती तो है लेकिन नहीं होती, वो सब में बंटी हुई होती है, अपने बच्चों में, अपने पति में, घर की जिम्मेवारियों में। तो शायद इसीलिए लेखिका ने लिखा है व्यक्तित्व विहीन माँ, है ना।
तो ये बड़ी ध्यान देने की बात है। उन्होंने क्या लिखा कि हम सब की इच्छाओं और पिताजी की आज्ञाओं को पालन करने के लिए सदैव तत्पर। अजमेर से पहले पिताजी इंदौर में थे, जहां उनकी बड़ी प्रतिष्ठा थी, सम्मान था, नाम था। कांग्रेस के साथ साथ वे समाज सुधार के कामों से भी जुड़े हुए थे। शिक्षा के वे केवल उपदेश ही नहीं देते थे, बल्कि उन दिनों आठ आठ दस दस विद्यार्थियों को अपने घर पर रखकर पढ़ाया है। घर पर रखकर पढ़ाया है। ये बातें आज के समय में थोड़ी मुश्किल दिखती हैं, प्रैक्टिकल नहीं दिखती, क्योंकि आज के समय में चैलेंजेस बहुत हैं। बहुत सारे शिक्षक स्टूडेंट्स को काफ़ी कुछ पढ़ाना चाहते हैं, सिखाना चाहते हैं, लेकिन उस तरह के स्टूडेंट्स नहीं मिलते, या फिर खुद टीचर की अपनी घर की आर्थिक स्थिति या व्यवहारिक स्थिति ऐसी नहीं होती कि वो इतना बड़ा त्याग कर सके कि वो स्टूडेंट्स को अपने घर पर रखकर पढ़ाए जा पढ़ा सके। पुराने ज़माने में ऐसा था कि उसमें महंगाई कम थी, उस समय उस तरह के स्टूडेंट्स भी मिलते थे और टीचर की स्थिति भी शायद अच्छी रहती होगी। उनके अंदर ये डेडिकेशन रहता होगा कि वो स्टूडेंट्स को अपने घर पर रखकर पढ़ा सकें। और उन्होंने क्या लिखा है कि जिनमें से कई तो बाद में ऊंचे ऊंचे ओहदों पर पहुंचे भी। तो ये उनकी खुशहाली के दिन थे और उन दिनों आ, उन दिनों देश की राजधानी दिल्ली के चर्चे भी कम नहीं थे। एक ओर वे बेहद कोमल और संवेदनशील व्यक्ति थे, तो दूसरी ओर बेहद क्रोधी और अहमवादी भी। तो ये चरित्र विश्लेषण किया है Mannu Bhandari जी ने अपने पिताजी का। पर यह सब तो मैंने केवल सुन रखा था, तब तो इन गुणों के भग्नावेश भग्नावशेषों को ढोते पिता थे। एक बहुत बड़े आर्थिक झटके के कारण वे इंदौर से अजमेर आ गए थे। क्या लिखा है बच्चों? आर्थिक झटका। आप समझ सकते हो ना, आर्थिक झटके का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं इनके पिताजी को रुपये पैसे की तंगी रही होगी, घर चलाने में दिक्कत आ रही होगी, इनकी नौकरी छूट गई होगी, या कुछ और भी चीजें हो सकती हैं। और जब लोगों को आर्थिक झटके होते हैं, आर्थिक तंगी होती है, तो कई बार उसे बहुत सारा कॉम्प्रोमाइज करना होता है अपने लाइफ स्टाइल से, अपने जीवन की शैली से। तो लेखिका बताती हैं कि जहां उन्होंने अपने अकेले के बलबूते और हौसले से अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश विषयवार के अधूरे काम को आगे बढ़ाना शुरू किया, जो अपनी तरह का पहला और अकेला शब्दकोश था। इसने उन्हें यश और प्रतिष्ठा तो बहुत दी, पर अर्थ नहीं। अर्थ नहीं का मतलब है इकोनॉमिक्स। यहाँ पर अर्थ नहीं मतलब इस काम से उन्हें इज्जत मिली, प्रतिष्ठा मिली, लेकिन पैसे नहीं मिले, उस तरह का मेहनताना नहीं मिला।
और शायद गिरती आर्थिक स्थिति ने ही उनके व्यक्तित्व के सारे सकारात्मक पहलुओं को निचोड़ना शुरू कर दिया था। तो जब लोगों के आर्थिक स्थिति खराब होती है तो मैंने कहा था ना कि उसे अपने लाइफ स्टाइल से बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है, उसे अपने अपने स्वभाव से, अपनी इच्छाओं से, अपनी शौक से, बहुत सारी चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है। सिकुड़ती आर्थिक स्थिति के कारण और अधिक विस्फारित उनका अहं उन्हें इस बात तक की अनुमति नहीं देता था कि वो कम से कम अपने बच्चों को तो अपनी आर्थिक व्यवस्थाओं का भागीदार बनाएं। इसका मतलब यह है कि Mannu Bhandari जी के पिता अपने बच्चों के साथ या परिवार के साथ में अपनी तकलीफ, अपनी आर्थिक स्थिति आ, को शेयर नहीं करते थे। आ, घर में जो कमाने वाले पुरुष होते हैं या महिलाएं होती हैं, आ, उनके अंदर एक छोटा सा अहं, एक छोटा सा ईगो होता है। इस चीज़ को मैंने भी महसूस किया है। आ, वो अपने आप को इतना मजबूत दिखाते हैं, मजबूत दर्शाते हैं, कभी-कभी एक्टिंग भी करते हैं और कई बार वो घर के गार्जियन सच में इतने मजबूत होते भी हैं और वो हमेशा अपने बच्चों को मजबूत होने की प्रेरणा देते हैं, तो वो अपनी कमजोरियां उनसे शेयर नहीं करते। उन्हें डर होता है कि कहीं उनके बच्चों के मन पर बुरा प्रभाव ना पड़े। तो शायद यही बात रही होगी। तो नवाबी आदतें, अधूरी महत्वाकांक्षाएं, हमेशा शीर्ष पर बने रहने के लिए हाशिए पर सड़कते चले जाने की यातना क्रोध बनकर हमेशा माँ को कंपाती थरथराती रहती थी। अपने हाथों के विश्वासघात की जाने कैसे गहरी चोटें होंगी, जिन्हों जिन्होंने आंखें मूंद कर सबका विश्वास करने वाले पिता को बाद के दिनों में इतना शक्की बना दिया था कि जब तब हम लोग भी उसकी चपेट में आते ही रहते थे। तो ये चीज़, कुछ और भी बातें उन्होंने बताई है अपने पिता के बारे में कि किस तर, किस तरीके से उनके पिता को आर्थिक स्थिति की तकलीफ थी और कई बार वो फ्रस्ट्रेशन की वजह से घर में आकर के लेखिका की माँ के ऊपर में शायद चिल्लाया भी करते थे और बाद में उन्हें उनके अंदर में शक करने की भावना आ गई थी और इसकी वजह से बच्चे भी कभी-कभी उनके कोप भाजन, गुस्से का शिकार होते थे। अब आगे लेखिका कहती हैं कि पर यह पितृगाथा मैं इसलिए नहीं गा रही कि मुझे उनका गौरव गान करना है, बल्कि मैं तो यह देखना चाहती हूँ कि उनके व्यक्तित्व की कौन सी खूबी और खामियां मेरे व्यक्तित्व के ताने बाने में गुथी हैं या कि चाहे अनचाहे अनजाने जाने किए गए उनके व्यवहार ने मेरे भीतर किन ग्रंथियों को जन्म दे दिया। तो ये जो ग्रंथियों को जन्म देने वाली बात है, इसे इंग्लिश में हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स हो जाना, कि घर की जो स्थितियां होती हैं, माँ पिता का व्यवहार होता है, आस पड़ोस का जो माहौल होता है, उसकी वजह से अक्सर बच्चों के मन पर अच्छे बुरे दोनों तरह के असर होते हैं, तो कॉम्प्लेक्स होता है। ये जो ग्रंथियों की बात लेखिका ने लिखी है वही है।
वो कहते हैं कि मैं काली हूँ, बचपन में दुबली और मरियल भी थी। मरियल का मतलब है कमजोर होना। गोरा रंग पिताजी की कमजोरी थी, सो बचपन में मुझसे दो साल बड़ी, खूब गोरी, स्वस्थ और हंसमुख बहन सुशीला से हर बात में तुलना और फिर उसकी प्रशंसा ने ही क्या मेरे भीतर ऐसे गहरे हीन भाव की ग्रंथि पैदा नहीं कर दी कि नाम, सम्मान और प्रतिष्ठा पाने के बावजूद आज तक मैं उससे उबर नहीं पाई। तो ये है लेखिका के मन की तकलीफ जो बता रही हैं वो कि अक्सर उनके पिताजी उसकी बड़ी बहन से उसकी तुलना किया करते थे और जिसमें चेहरे का रंग भी एक फैक्टर होता था। हालांकि बच्चों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप आजकल बच्चे हो, आगे चल करके आपका भी करियर होगा, शादी होगी, बच्चे होंगे, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि कभी भी आपको अपने बच्चों में भेद नहीं करना चाहिए, कंपेयर नहीं करना चाहिए, तुलना नहीं करनी चाहिए, क्योंकि भगवान ने हर व्यक्ति को खूबियां दी हैं, हर व्यक्ति अपने आप में यूनिक है, तो हर बच्चा भी अपने आप में विशिष्ट है, यूनिक है, स्पेशल है। कभी भी दो बच्चे एक जैसे नहीं हो सकते और एक घर के दो बच्चे, दो भाई, दो बहन एक, एक जैसे होने की जरूरत भी क्या है? अगर एक जैसा ही होना था तो भगवान ने एक ही बच्चे को जन्म दिया होता ना। तो अगर दो बच्चे हैं तो दोनों के स्वभाव अलग-अलग होंगे, उनके स्वभाव अलग-अलग होने भी चाहिए। They should be complementary to each other, उन्हें एक दूसरे का पूरक होना चाहिए, दोनों में प्रतिस्पर्धा नहीं होनी चाहिए, दोनों में एक दूसरे को आगे बढ़ाने की सहयोग की भावना होनी चाहिए, लेकिन कंपटीशन नहीं होना चाहिए। और वैसे ही पेरेंट्स को, मम्मी पापा को दोनों बच्चों के बीच में कंपेयर नहीं करना चाहिए। ठीक है, डिसिप्लिन के बारे में कहना, अच्छी बातें सिखाना जरूरी है, लेकिन उसके पास ये है, तुम्हारे पास नहीं है, वो इतना तेज है, तुम इतने तेज नहीं हो, भोंदू हो, ऐसे कह करके कंपैरिजन नहीं होना चाहिए। ये होना चाहिए कि वो इतना अच्छा कर सकता है तो तुम भी इतना अच्छा तो कर सकते हो ना, तुम्हें भी कोशिश करना चाहिए। हाँ, I will help you, your brother will help you, ऐसा कहना चाहिए। तो आगे लिखती हैं कवि, मतलब ये कवियत्री, मेरा मतलब है लेखिका Mannu Bhandari जी, कि जब उन्होंने ये लिखा है फीचर, उस समय तक भी वो उस हीन भाव की ग्रंथि से उबर नहीं पाई हैं। तो आज भी परिचय करवाते समय जब कोई कुछ विशेषता लगाकर मेरी लेखकीय उपलब्धियों का जिक्र करने लगता है तो मैं संकोच से सिमट ही नहीं जाती, बल्कि गड़ने गड़ने को हो जाती हूँ। शायद अचेतन की किसी परत के नीचे दबी इसी हीन भावना के चलते मैं अपनी किसी भी उपलब्धि पर भरोसा नहीं कर पाती। सब कुछ मुझे तुक्का सा लगता है, जैसे कि अचानक से कुछ मिल गया है ना।
पिताजी के जिस शक्की स्वभाव पर मैं कभी-कभी भन्ना जाती थी, आज एकाएक अपने खंडित विश्वासों की व्यथा के नीचे मुझे उनके शक्की स्वभाव की झलक ही दिखाई देती है। बहुत अपनों के हाथों आ, की गहरी व्यथा से उपजा हुआ शक। होश संभालने के बाद से ही जिन पिताजी ने हमेशा किसी न किसी बात पर हमेशा मेरी टक्कर ही चलती रही, वे तो न जाने कितने रूपों में मुझ में कहीं कुंठाओं के रूप में हैं, कहीं प्रतिक्रिया के रूप में हैं, तो कहीं प्रतिच्छाया के रूप में हैं। केवल बाहरी भिन्नता के आधार पर अपनी परंपरा और पीढ़ियों को नकारने वालों को क्या सचमुच इस बात का बिल्कुल एहसास नहीं होता कि उनका आसन्न अतीत, उनका बीता हुआ कल किस तरह उनके अंदर में जड़ जमाए बैठा रहता है। समय का प्रभाव, समय का प्रवाह, समय का फ्लो है ना, भले ही हमें दूसरी दिशाओं में बहा कर ले जाए, लेकिन स्थितियों का दबाव भले ही हमारा रूप बदल दे, हमें पूरी तरह उससे मुक्त तो नहीं कर सकता। किस चीज से नहीं मुक्त कर सकता? जो परिस्थितियां हम अपने बचपन में झेलते हैं, अपने पिताजी का प्यार या अपने पिताजी का गुस्सा, माँ का प्यार, माँ का गुस्सा, या और भी सारी बातें जो हम अपने घर में झेलते हैं, जिस व्यवहार को हम जीते आए हैं बचपन में, वो कहीं ना कहीं हमारी पर्सनालिटी पर, हमारे मन में गहरे असर छोड़ता है और इस बात से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। पिताजी के ठीक विपरीत थी हमारी बेपढ़ी लिखी माँ। यहाँ पर अब लेखिका अपनी माँ के बारे में बता रही हैं, या मैं कहूँ कि माँ का रेखा चित्र लिख रही हैं। धरती से कुछ ज्यादा ही धैर्य और सहन शक्ति थी शायद उनमें। धरती से भी ज्यादा धैर्य, पेशेंस और बर्दाश्त करने की क्षमता, कितनी बड़ी बात है। पिताजी की हर ज्यादती को अपना प्राप्य और बच्चों की हर उचित अनुचित फरमाइश और जिद को अपना फर्ज समझकर बड़े सहज भाव से स्वीकार करती थी वे। वे का मतलब कौन है? लेखिका की माँ। उन्होंने जिंदगी भर अपने लिए कुछ मांगा नहीं, चाहा नहीं, केवल दिया ही दिया। हम भाई बहनों का सारा लगाव शायद सहानुभूति से उपजा माँ के साथ था, लेकिन निहायत असहाय मजबूरी में लिपटा उनका यह त्याग कभी मेरा आदर्श नहीं बन सका। न उनका त्याग, न उनकी सहिष्णुता। खैर जो भी हो, अब यह पैतृक पुराण यहीं समाप्त कर अपने पर लौटती हूँ। ऐसा कहना है कवि, आ, मेरा मतलब है लेखिका Mannu Bhandari जी का। उन्होंने अपनी माँ के सहिष्णुता के बारे में, धैर्य के बारे में, त्याग के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है और उसकी तारीफ की है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि इतनी ज़्यादा सहिष्णुता, इतनी ज़्यादा बर्दाश्त करने की भावना कहीं ना कहीं महिलाओं को कमज़ोर बनाती हैं और जो महिलाएं कमज़ोर होंगी उनकी संतान के अंदर में इन भावनाओं को प्रति कैसी बातें उठ सकती हैं। उन्हें ऐसा लग सकता है ना कि मेरी माँ इतनी बर्दाश्त करती है, इतनी सहिष्णु है, इतनी धीरज वाली है, इतना बर्दाश्त करने वाली है, तो क्या मुझे भी इतना सहिष्णु होना पड़ेगा? क्या मुझे भी इतना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा? और क्या मुझे इतना बर्दाश्त करना पड़ेगा? या यही मेरी नियति है क्या, या यही महिलाओं की नियति भी तो नहीं है? ऐसा डर रहा है इस लेखिका के मन में और कहीं ना कहीं उनके मन में थोड़ा सा विद्रोह का भी भाव है। और मैं इसे विद्रोह होने का भाव नहीं कहूँगा, नारी शक्ति के सबल होने का भाव कहूँगा, नारी के मजबूत होने की इच्छा आकांक्षा का भाव कहूँगा, जो वो कहना चाहती हैं। अब आगे वो अपने बारे में बताती हैं कि पांच भाई बहनों में सबसे छोटी मैं, सबसे बड़ी बहन की शादी के समय मैं शायद सात साल की थी और उसकी एक धुंधली सी याद ही मेरे मन में है। लेकिन अपने से दो साल बड़ी बहन सुशीला और मैंने घर के बड़े से आंगन में बचपन के सारे खेल खेले। आ, सतोलिया, लंगड़ी टांग, पकड़म पकड़ाई, काली टीलो, तो कमरों में गुड्डे गुड़ियों के ब्याह भी रचाए पास पड़ोस की सहेलियों के साथ में। यूं खेलने को हमने भाइयों के साथ गिल्ली डंडा भी खेला और पतंग उड़ाने, कांच पीसकर मांझा सूतने का काम भी किया, लेकिन उनकी गतिविधियों का दायरा घर के बाहर ही अधिक रहता था और हमारी सीमा थी घर। तो होता है लड़के घर के बाहर उधम ज़्यादा मचाते हैं और लड़कियां घर के अंदर रहती हैं। इस चीज़ का असर आज भी इतने आधुनिक जीवन में भी हम लोग शहरों में भी इस चीज़ को देखते हैं, महसूस करते हैं कि अभी भी ये बात है कि लड़कों को कुछ हद तक छूट होती है और लड़के थोड़े से आ, कम फॉलो करते हैं डिसिप्लिन को। मैं लड़कों को दोष नहीं लगा रहा, ये अपनी संस्कृति का, समाज का और स्ट्रक्चर का हिस्सा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। या मेरे मन में लड़के लड़कियों के प्रति कोई भेदभाव की बात नहीं है, मैं तो दोनों को बराबर अधिकार देने की बात करता हूँ। तो आगे कहती हैं वो कि हाँ, इतना ज़रूर था कि उस ज़माने में घर की दीवारें घर तक समाप्त नहीं हो जाती थीं, बल्कि पूरे मोहल्ले तक फैली रहती थी, इसलिए मोहल्ले के किसी घर में जाने पर कोई पाबंदी नहीं थी, बल्कि कुछ घर तो परिवार का हिस्सा ही थे। ऐसा होता था पहले के समय में, और उस पड़ोस के साथ में ऐसा संबंध होता था। लेकिन आजकल तो ये बातें किससे कहानियों में दिखेंगी।
आज तो मुझे बड़ी शिद्दत के साथ यह महसूस होता है कि अपनी ज़िंदगी खुद जीने के इस आधुनिक दबाव ने महानगरों के फ्लैट में रहने वालों को हमारे इस परंपरागत पड़ोस कल्चर से विच्छिन्न करके हमें कितना संकुचित, असहाय और असुरक्षित बना दिया है। मेरी कम से कम एक दर्जन आरंभिक कहानियों के पात्र इसी मोहल्ले के हैं, जहां मैंने अपनी किशोरावस्था गुजार कर अपनी युवावस्था का आरंभ किया था। एक दो को छोड़कर उनमें से कोई भी पात्र मेरे परिवार का नहीं है। तो बच्चों, यहाँ पर मैं भी ये चीज़ कहना चाहूँगा कि सचमुच में आजकल तो पड़ोस कल्चर है ही नहीं। आजकल तो लोग बस अपनी बालकनी से अगल बगल में झांक भर लेते हैं, खिड़कियों से इधर उधर देख भर लेते हैं और शायद इतने से ही उनका पड़ोसी धर्म निभ जाता है। और कुछ तो क्या, व्हाट्सएप पर बधाई दे देंगे, फेसबुक पर जन्मदिन की शुभकामनाएं दे देंगे, फ़ोन पर रिजल्ट के बारे में पूछ लेंगे, व्हाट्सएप पर भी वो मैसेज के जरिए हालचाल भी पूछ लेंगे। लेकिन व्हाट्सएप, फेसबुक, इंटरनेट के जरिए हम लोग एक दूसरे के घर में अचार नहीं भेज सकते, एक दूसरे के घर में जाकर के चाय नहीं पी सकते, एक दूसरे का हालचाल उस तरीके से नहीं पूछ सकते जो अपनापन सचमुच में पड़ोस में आने जाने से होता है। आ, मैं ये भी कहूँगा कि आधुनिक समय में जो बच्चे, जिन बच्चों का जन्म 2010 के बाद हुआ है, आज अभी 2021 है, तो जिन बच्चों का जन्म 2010 के बाद का हुआ है और वो अगर टीन एज में हैं या 10 11 12 साल की उम्र में हैं, 2005 के बच के बाद के बच्चों के बारे में भी मैं कह सकता हूँ कि उन बच्चों के ज़्यादातर दोस्त स्कूल में होंगे लेकिन अड़ोस पड़ोस में नहीं होंगे। उन बच्चों के फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर ज़्यादा दोस्त हो सकते हैं लेकिन अड़ोस पड़ोस में दोस्त नहीं होंगे। और शायद उनमें से कई बच्चे इसमें से कई सारे खेलों के नाम सही से जानते भी नहीं हो या सुना हो तो खेलना ना मालूम हो। लंगड़ी टांग क्या होती है, पकड़म पकड़ाई, काली टीलो, है ना। तो ये आज के आधुनिक समाज का एक दोष भी है, ऐसा भी कह सकते हैं। एडवांटेज होता है तो डिसएडवांटेज तो होता ही है ना। तो लेखिका कहती हैं कि मेरी कम से कम एक दर्जन आरंभिक कहानियों के पात्र इसी मोहल्लों के हैं जो उनके पड़ोस में थे। एक दो को छोड़ करके उनमें से कोई भी पात्र मेरे परिवार का नहीं है। बस इनको देखते सुनते इनके बीच ही मैं बड़ी हुई थी, लेकिन इनकी छाप मेरे मन पर कितनी गहरी थी इस बात का एहसास तो मुझे कहानियां लिखते समय हुआ। इतने वर्षों के अंतराल ने भी उनकी भाव भंगिमा, भाषा किसी को भी धुंधला नहीं किया था और बिना किसी विशेष प्रयास के बड़े सहज भाव से वो उतरते चले गए थे। उसी समय के दा साहब अपने व्यक्तित्व की अभिव्यक्तियां के लिए अनुकूल परिस्थितियां पाते ही महाभोज में इतने वर्षों बाद कैसे एकाएक जीवित हो उठे, यह मेरे लिए भी आश्चर्य का विषय था, एक सुखद आश्चर्य का। तो ये जो दास साहब हैं, ये शायद लेखिका की जो रचना है, कहानी महाभोज, उसके एक मेन कैरेक्टर हो सकते हैं। आगे वो कहती हैं कि उस समय तक हमारे परिवार में लड़की के विवाह के लिए अनिवार्य योग्यता थी उम्र में 16 वर्ष और शिक्षा में मैट्रिक। मतलब मैट्रिक होते ही या 16 साल होते ही लड़कियों की शादी हो जाती थी, मैंडेटरी थी शायद। सन 44 में सुशीला ने यह योग्यता प्राप्त की और शादी करके कोलकाता चली गई। दोनों बड़े भाई भी आगे पढ़ाई के लिए बाहर चले गए। इन लोगों की छत्र छाया के हटते ही पहली बार मुझे नए सिरे से अपने वजूद का एहसास हुआ। जब आपके बड़े, आपके जो बड़े हैं, जो आपके सीनियर हैं, बड़े भाई बहन हैं, वो घर से अगर बाहर चले जाते हैं पढ़ाई, नौकरी या शादी के बाद, तो कुछ एक जिम्मेवारियां आपके ऊपर आ जाती हैं ना, ऐसा होता है। और आप बच्चे ऐसा महसूस भी करते होंगे, थोड़ा सा खुलापन भी महसूस होगा और थोड़ा थोड़ी स्वतंत्रता भी महसूस होगी कि अब कोई बड़ा भाई बहन घर में नहीं है जो मुझे रोक टोक सके, और मम्मी पापा हमेशा रोक टोक सकें, ऐसा तो नहीं होता ना। पिताजी का ध्यान भी पहली बार मुझ पर केंद्रित हुआ। लड़कियों को जिस उम्र में स्कूली शिक्षा के साथ साथ सुघड़ गृहिणी, a good housewife, home maker और कुशल पाक शास्त्री बनाने के नुस्खे जुटाए जाते थे, पिताजी का आग्रह रहता था कि मैं रसोई से दूर ही रहूं। रसोई को वे भटियार खाना कहते थे और उनके हिसाब से वहां रहना अपनी क्षमता और प्रतिभा को भट्टी में झोंकना था। तो शायद कहीं ना कहीं लेखिका के पिताजी के मन में यह भाव रहा होगा कि आ, महिलाओं का काम सिर्फ किचन भर तक ही सीमित नहीं है, महिलाओं को पढ़ लिख कर आगे भी आना चाहिए। और ये चीज़ें अभी हम आगे पढ़ेंगे। और उनके हिसाब से वहाँ रहना अपनी क्षमता और प्रतिभा को भट्टी में झोंकना था। घर में आए दिन विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के जमावड़े होते थे और जमकर बहसें होती थीं। बहस करना पिताजी का प्रिय सगल था, शौक था। डिस्कशन, आप डिबेट समझते हो ना, एक बुद्धिमान आदमी, एक सोचने समझने वाला आदमी किसी भी बात के बारे में अपना पक्ष रखता है और उसे सच या सही साबित करने की कोशिश भी करता है। तो ऐसे कुछ रहे होंगे इनके पिताजी। चाय पानी या नाश्ता देने जाती तो पिताजी भी मुझे वहीं बैठने को कहते। इसका मतलब वो उन्हें उस चर्चा को सुनने के लिए कहते थे। उन्होंने कहीं ना कहीं लेखिका को बुद्धिमान होने में, वैचारिक रूप से परिपक्व होने में भी एक बड़ी भूमिका निभाई है। वे चाहते थे कि मैं भी वहीं बैठूं, सुनूं और जानूं कि देश में चारों ओर क्या कुछ हो रहा है। देश में हो भी तो कितना कुछ रहा था उस समय। सन बयालीस के आंदोलन के बाद से तो सारा देश जैसे खौल रहा था, लेकिन विभिन्न राजनीतिक पार्टियों की नीतियां, उनके आपसी विरोध या मतभेदों की मुझे दूर दूर तक कोई समझ नहीं थी। हाँ, क्रांतिकारियों और देशभक्ति शहीदों के रोमानी आकर्षण, उनकी कुर्बानियों से जरूर मन आक्रांत रहता था। तो ये बातें लिखी हैं Mannu Bhandari जी ने। इसका मतलब ये जो बातें हैं ये बिल्कुल चवालीस, पैंतालीस, छियालीस के लगभग की होंगी, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की हैं। आगे वो कहती हैं कि सो दसवीं कक्षा तक आलम यह था कि बिना किसी खास समझ के घर में होने वाली बहसें सुनती थी और बिना चुनाव किए, बिना लेखक की अहमियत से परिचय हुए किताबें पढ़ती थी। लेकिन सन 45 में जैसे ही दसवीं पास करके मैं फर्स्ट ईयर में आई, ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में, नहीं नहीं ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर नहीं है, ये इंटरमीडिएट का फर्स्ट ईयर है, हिंदी की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल से परिचय हुआ। और जो बच्चे टेन प्लस टू सिस्टम में C B S E, I C S E board से पढ़ाई कर रहे हों, उनके लिए भी ये ग्यारहवीं हो सकता है फर्स्ट ईयर। तो यहाँ वो बता रही हैं अपने कॉलेज की प्रिंसिपल के बारे में। सावित्री गर्ल्स हाई स्कूल, जहाँ मैंने ककहरा सीखा, एक साल पहले ही कॉलेज बना था और वे इसी साल नियुक्त हुई थी। उन्होंने बाकायदा साहित्य की दुनिया में प्रवेश करवाया। तो ये क्रेडिट उनकी आ, हिंदी की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल जी को आता है, जिन्होंने इनको लिटरेरी वर्ल्ड से इंट्रोड्यूस करवाया। मात्र पढ़ने को, चुनाव करने को, पढ़ने में बदला, खुद चुन चुन कर किताबें दी, पढ़ी हुई किताबों पर बहसें की, तो दो साल बीतते न बीतते साहित्य की दुनिया शरत प्रेमचंद से बढ़कर जैनेन्द्र, अज्ञेय, यशपाल, भगवती चरण वर्मा तक फैल गई और फिर तो फैलती ही चली गई। उस समय जैनेन्द्र जी की छोटे छोटे सरल सहज वाक्यों वाली शैली ने बहुत आकृष्ट किया था। सुनीता उपन्यास बहुत अच्छा लगा था। अज्ञेय जी का उपन्यास शेखर एक जीवनी पढ़ा जरूर, पर उस समय वह मेरी समझ के सीमित दायरे में समा नहीं पाया था। कुछ सालों बाद नदी के द्वीप पढ़ा तो उसने मन को इस कदर बांधा कि उसकी झोंक में शेखर को फिर से पढ़ गई और इस बार कुछ समझ के साथ पढ़ा। यह शायद मूल्यों के मंथन का युग था। पाप पुण्य, नैतिक अनैतिक, सही गलत की बनी बनाई धारणाओं के आगे प्रश्न चिन्ह ही नहीं लग रहे थे, उन्हें ध्वस्त भी किया जा रहा था। और इसी संदर्भ में जैनेन्द्र का त्याग पत्र, भगवती बाबू का चित्रलेखा पढ़ा और शीला अग्रवाल के साथ में, मेरा मतलब है प्राध्यापिका के साथ में, लंबी लंबी बहसें करते हैं उस उम्र में जितना समझ सकती थी समझा। तो ऐसे लेखिका Mannu Bhandari जी ने अपने साहित्य जीवन की शुरुआत के बारे में लिखा है कि कैसे उन्होंने लिटरेचर की किताबें पढ़ने शुरू की, कैसे उनकी मैडम शीला अग्रवाल जी ने उन्हें तरह तरह की किताबें चुन करके पढ़ने को दिया, कुछ इन्होंने जान करके, कुछ अनजाने में, और किस तरह से उन्होंने पुराने लेखक से लेकर के आधुनिक समय के जो लेखक हैं उनकी रचनाओं को इन्होंने पढ़ा। इसमें से जैसे जिन लेखकों के नाम लिखे हैं, कुछ किताबों के नाम लिखे हैं, तो जिन बच्चों की रुचि है लिटरेचर में या जो लिटरेचर की समझ डेवलप करना चाहते हैं, उन्हें ये किताबें पढ़नी चाहिए। इसमें से कुछ किताबें मेरी भी पढ़ी हुई हैं, जैसे कि ये जो अज्ञेय जी का उपन्यास है शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, ये मैंने पढ़ा हुआ है। तो शीला अग्रवाल ने साहित्य का दायरा ही नहीं बढ़ाया था, बल्कि घर की चार दीवारी के बीच बैठकर देश की स्थितियों को जानने समझने का जो सिलसिला पिताजी ने शुरू किया था, उन्होंने वहां से खींचकर उसे भी स्थितियों की सक्रिय भागीदारी में बदल दिया। कहने का मतलब है कि लेखिका पहले पढ़ती रही हैं, सुनती रही हैं, इन दिनों में उन्होंने पढ़ा, खूब पढ़ा, और शायद अब उनके मन में लिखने की शुरुआत हो रही होगी या शुरू किया होगा उन्होंने। तो सन छियालीस सैंतालीस के दिन वे स्थितियां, उसमें वैसे भी घर में बैठे रहना संभव था भला। प्रभात फेरियां, हड़तालें, जुलूस, भाषण हर शहर का चरित्र था, और पूरे दमखम और जोश खरोश के साथ इन सब से जुड़ना हर युवा का उन्माद। और मैं भी युवा थी। शीला अग्रवाल की जोशीली बातों ने रंगों में बहते खून को लावे में बदल दिया था। स्थिति यह हुई कि एक बवंडर शहर में मचा हुआ था और एक घर में। पिताजी की आज़ादी की सीमा यहीं तक थी कि उनकी उपस्थिति में घर में आए लोगों के बीच उठूं, बैठूं, जानूं, समझूं। हाथ उठा उठा करके नारे लगाती, प्रभात फेरियों में हड़तालें करवाती, लड़कों के साथ शहर की सड़कें नापती। लड़की को अपनी सारी आधुनिकता के बावजूद बर्दाश्त करना उनके लिए मुश्किल हो रहा था, तो किसी की दी हुई आज़ादी के दायरे में चलना मेरे लिए। तो यहाँ पर एक बात वो लिख रही हैं कि कैसे उनके पिताजी लेखिका को आगे भी बढ़ाना चाहते थे, लेकिन एक दायरे में भी रखना चाहते थे। और लेखिका जो कि युवा उम्र की थी, युवा उम्र क्या किसी के बंधन को इतनी आसानी से मानता है भला? युवा मन सोचता है, स्वच्छंद होता है, वो अपने मन की करना चाहता है, वो सही और गलत के फैसले भी खुद करना चाहता है। और कई बार वो सिर्फ फैसले ही नहीं करना चाहता, जी करके देखना चाहता है कि सच क्या है, गलत क्या है, क्या अच्छा है, क्या बुरा है। तो इसी दौर से गुजर रही थी लेखिका।
जब रगों में लघु लहू की जगह, जब रगों में लहू की जगह लावा बहता हो तो सारे निषेध, सारी वर्जनाएं और सारा भय कैसे ध्वस्त हो जाता है, यह तभी जाना और अपने क्रोध से सबको थरथरा देने वाली पिताजी से टक्कर लेने का जो सिलसिला तब शुरू हुआ था, राजेंद्र से शादी की तब तक चलता रहा। तो इसका मतलब ये रहा है कि यही वो उम्र है जहाँ पर अक्सर इनका विरोध हो जाया करता होगा इनके पिताजी के साथ में। और पिताजी की जो आदत थी ना बहस करना, तो मुझे लगता है उस बहस में अक्सर ये और पिताजी दोनों अलग-अलग पक्ष में बहस करते होंगे। कभी लेखिका किसी बात के पक्ष में और किसी बात के विपक्ष में, या शायद हर बात अपने पिताजी के विपक्ष में। और इसमें जैसा लिखा है कि इन्होंने राजेंद्र से शादी की, तो लेखिका का यह विवाह भी शायद पिताजी की मर्जी के खिलाफ रहा होगा। यश कामना नहीं, यश कामना बल्कि कहूँ कि यश लिप्सा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इज्जत पाने की इच्छा, समाज में पॉपुलर होने की इच्छा, सो कॉल्ड बड़ा आदमी बनने की इच्छा पिताजी की सबसे बड़ी दुर्बलता थी और उनके जीवन की धुरी था यह सिद्धांत कि व्यक्ति को कुछ विशिष्ट बनकर जीना चाहिए, कुछ ऐसे काम करना चाहिए कि समाज में उसका नाम हो, सम्मान हो, प्रतिष्ठा हो, वर्चस्व हो। बच्चों यहाँ पर मैं एक मिनट के लिए रुकता हूँ कि ये बात तो सही है कि हर व्यक्ति में कुछ न कुछ विशिष्ट गुण होता है, आपके अंदर भी है, मेरे अंदर भी है, सबके अंदर में है, और आपको अपनी प्रतिभा या उस खूबी को पहचानना चाहिए, उसमें कुछ बेहतर करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन सिर्फ बड़ा आदमी बन कर के ही आप सुख प्राप्त नहीं कर सकते। सुख की परिभाषा कुछ अलग भी है। जो सुख एक आम आदमी बन कर के है, आ, वो सुख शायद एक बड़े आदमी को नहीं होगा। बड़ा आदमी एक बंधन में जीता है, एक दायरे में जीता है। वो हमेशा अपने आप को बांध करके जीता है कि उसे ऐसा ही करना है क्योंकि वो एक बड़ा आदमी है। जबकि आम आदमी स्वच्छंद होता है, उसके पास में छोटी-छोटी खुशियों के ढेर हो सकते हैं आम आदमी के पास में। बड़े आ-, बड़े आदमी के पास में छोटी-छोटी खुशियों के ढेर नहीं होते, उसके पास बड़ी-बड़ी खुशियां होती हैं, गिनने भर को होती हैं, और वो उन्हीं खुशियों के दायरे में जीता है। इसके बारे में मैं कभी फिर बाद में चर्चा करूंगा। <clears throat> तो लेखिका लिखती हैं, कि कुछ ऐसे काम करने चाहिए जो उनके पिताजी कहते थे कि समाज में उसका नाम हो, सम्मान हो, प्रतिष्ठा हो, वर्चस्व हो। इसके चलते मैं एक दो बार उनके कोप से, उनके गुस्से से बच गई थी। एक बार कॉलेज से प्रिंसिपल का पत्र आया कि पिताजी आकर मिलें और बताएं कि मेरी गतिविधियों के कारण मेरे खिलाफ क्यों न अनुशासनात्मक कार्रवाई क्यों न की जाए। तो एक चार्जशीट वाली बात होती है ना, एक कंप्लेन लेटर की बात होती है कि घर से मम्मी पापा को बुला करके लाओ। पत्र पढ़ते ही पिताजी आग बबूला कि यह लड़की मुझे कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रखेगी, पता नहीं क्या क्या सुनना पड़ेगा वहां जाकर। बेइज्जती का डर भी रहा होगा पिताजी के मन में। चार बच्चे पहले भी बढ़े पढ़े, लेकिन किसी ने ये नहीं दिन नहीं दिखाया कि उसके कॉलेज से प्रिंसिपल का लेटर आया हो कि आकर के गार्जियन मिले। तो गुस्से से भन्नाते हुए पिताजी वहां गए थे और लौट कर क्या कहर बरपा होगा इसका अनुमान था। सो मैं पड़ोस की एक मित्र के यहाँ जाकर बैठ गई। भाई गुस्सा ठंडा होने के लिए समय तो चाहिए होता है ना, और कौन चाहेगा कि पिताजी बाहर गुस्से से आए और दरवाजे पर ही मुझे डांट मिले। तो लेखिका एक दोस्त के यहाँ बैठ गई थी। माँ को कह दिया कि लौट कर बहुत कुछ गुबार निकल जाए, गुस्सा शांत हो जाए तब बुलाना। लेकिन जब माँ ने आकर कहा कि वे तो खुशी हैं, चली चल, तो विश्वास नहीं हुआ। गई तो सही, लेकिन डरते डरते। सारे कॉलेज की लड़कियों पर इतना रौब है तेरा, सारा कॉलेज तुम तीन लड़कियों के इशारों पर चल रहा है। प्रिंसिपल बहुत परेशान थी और बार बार प्रिंसिपल बहुत परेशान थी और बार बार आग्रह कर रही थी कि मैं तुझे घर बिठा लूं, क्योंकि वे लोग किसी तरह डरा धमका कर डांट डपट कर लड़कियों को क्लासों में भेजते हैं और अगर तुम लोग एक इशारा कर दो तो क्लास छोड़ करके बाहर आ जाओ तो सारी लड़कियां निकलकर मैदान में जमा होकर नारे लगाती हैं। तुम लोगों के मारे कॉलेज चलाना मुश्किल हो गया है उन लोगों के लिए। कहाँ तो जाते समय पिताजी मुंह दिखाने से घबरा रहे थे और कहाँ बड़े गर्व से कहकर आए कि यह तो पूरे देश की पुकार है, इस पर कोई कैसे रोक लगा सकता है भला। बेहद गदगद स्वर में पिताजी यह सब सुनाते रहे और मैं अवाक। मुझे न अपनी आंखों पर विश्वास हो रहा था न अपने कानों पर, पर यह हकीकत थी। तो इन बातों से ऐसा लग रहा है कि कॉलेज की प्रिंसिपल या मैनेजमेंट ये नहीं चाहती थी कि लेखिका स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित किसी भी चीज़ में कॉलेज के बच्चों को शामिल करें। और ये भी पता चलता है कि कॉलेज में लेखिका का रोब दाब था, उनके अंदर में लीडर बनने के गुण थे, लोगों को प्रभावित करने के गुण रहे होंगे। एक घटना और कि आज़ाद हिंद फौज के मुकदमे का सिलसिला था। सभी कॉलेजों, स्कूलों, दुकानों के लिए हड़ताल का आह्वान था और जो जो नहीं कर रहे थे, छात्रों का एक बहुत बड़ा समूह वहां जा जाकर हड़ताल करवा रहा था। शाम को अजमेर का पूरा विद्यार्थी वर्ग चौपर मुख्य बाजार का चौराहा पर इकट्ठा हुआ और फिर हुई भाषणबाजी। इस बीच में पिताजी के एक नहायत दकियानुसी मित्र ने घर जाकर अच्छी तरह से पिताजी की लू उतारी, मतलब चुगलखोरी की, बातों में नमक मिर्च लगा करके कहा होगा, अरे उस मन्नू की तो मत मारी गई, पर भंडारी जी आपको क्या हुआ है? ठीक है आपने लड़कियों को आज़ादी दी, पर देखते आप जाने कैसे कैसे उल्टे सीधे लड़कों के साथ हड़तालें करवाती, हुड़दंग मचाती फिर रही है वह। और हमारे आपके घरों की लड़कियों को शोभा देता है यह सब? कोई मान मर्यादा इज्जत आबरू का ख्याल भी रह गया है क्या आपको, है कि नहीं? तो इस तरीके से वो मित्र मेरे घर में आग लगा करके चले गए, लेखिका के घर में। तो वे तो आग लगाकर चले गए और पिताजी सारे दिन भभकते रहे कि बस अब यही रह गया है कि लोग घर आकर के थू थू करके चले जाएं, बंद करो अब इस मन्नू का घर से बाहर निकलना। मन्नू का मतलब है Mannu Bhandari लेखिका। तो इस सब से बेफिक्र, इस सबसे बेखबर बेफिक्र मैं रात होने पर घर लौटी। मेरा मतलब है लेखिका घर लौटी। तो पिताजी के एक बेहद अंतरंग और अभिन्न मित्र ही नहीं, अजमेर के सबसे प्रतिष्ठित और सम्मानित डॉक्टर अंबालाल जी बैठे थे। मुझे देखते ही उन्होंने बड़े गर्मजोशी से स्वागत किया और कहा, आओ आओ मन्नू, मैं तो चौपर पर ही तुम्हारा भाषण सुनते ही सीधा भंडारी जी को बधाई देने चला आया। I am really proud of you. क्या तुम घर में घुसे रहते हो भंडारी जी, घर से निकला भी करो। You have missed something. तो यहाँ पर वो जो मित्र अंबालाल जी थे वो लेखिका का Mannu Bhandari की ज़बरदस्त तारीफें कर रहे हैं उनके पिताजी से। वो धुआंधार तारीफ करने लगे और बोलते जा रहे थे और पिताजी के चेहरे का संतोष धीरे धीरे गर्व में बदलता जा रहा था, मतलब वो खुश हो रहे होंगे। भीतर जाने पर माँ ने दोपहर के गुस्से वाली बात बताई तो मैंने राहत की सांस ली। और आज पीछे मुड़कर देखती हूँ तो इतने तो समझ में आता ही है कि क्या तो उस समय मेरी उम्र थी और क्या मेरा भाषण रहा होगा। युवा उम्र थी ना। युवा उम्र का मतलब क्या है यहाँ पर, और लेखिका ने लिखा है ना फर्स्ट ईयर मैट्रिकुलेशन के बाद में, तो आप समझ लो कि सोलह सत्रह अठारह साल की उम्र रही होगी। तो ये तो डॉक्टर साहब का स्नेह था जो उनके मुंह से प्रशंसा बनकर बह रहा था। और यह भी हो सकता है कि आज से पचास साल पहले अजमेर जैसे शहर में चारों ओर से उमड़ती भीड़ के बीच एक लड़की का बिना किसी संकोच और झिझक के यूं ही धुआंधार बोलते चले जाना, पब्लिक स्पीकिंग, इसके मूल में रहा हो। पर पिताजी कितनी तरह तरह के अंतर्विरोधों के बीच जीते थे। एक ओर विशिष्ट बनने और बनाने की प्रबल लालसा और दूसरी ओर अपनी सामाजिक छवि के प्रति भी उतनी ही सजगता।
पर क्या यह संभव है? क्या पिताजी को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं था कि इन दोनों का तो रास्ता ही टकराहट का है, कि दोनों चीजें साथ-साथ नहीं चल सकती। सन सैंतालीस के मई महीने में शीला अग्रवाल को कॉलेज वालों ने नोटिस थमा दिया कि लड़कियों को भड़काने और कॉलेज का अनुशासन बिगाड़ने के आरोप में। इस बात को लेकर के हुड़दंग न मचे, इसलिए जुलाई में थर्ड ईयर की क्लासेस बंद करके हम दो तीन छात्राओं का प्रवेश निषिद्ध कर दिया गया। अच्छा, इसका मतलब है शायद कॉलेज से डिबार कर दिया गया, निकाल दिया गया। हुड़दंग तो बाहर रह करके भी इतना मचाया कि कॉलेज वालों को अगस्त में आखिर थर्ड ईयर खोलना पड़ा, मतलब इन्हें वापस लेना पड़ा। और जीत की खुशी पर सामने खड़ी खड़ी बहुत बहुत बड़ी चीर प्रतीक्षित खुशी के सामने यह खुशी बिला गई। शताब्दी की सबसे बड़ी उपलब्धि, सबसे बड़ी खुशी पूरे भारत के लिए 15 अगस्त 1947, जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ। तो ये लिखा है Mannu Bhandari जी ने अपने आत्मकथन में, जिसका नाम दिया है Ek Kahani Yeh Bhi. तो बच्चों जल्दी से मैं यहाँ पर इस चैप्टर में जो शब्द संपदा में नए शब्द हैं उसकी चर्चा कर लेता हूँ। अहमवादी, घमंडी, भग्नावशेष, खंडहर, टूटे फूटे हिस्से, विस्फारित और अधिक फैलना, आक्रांत, कष्टग्रस्त, निषिद्ध जिस पर रोक लगाई गई हो, वर्चस्व, दबदबा, राजेंद्र। यहाँ हिंदी के प्रमुख कथाकार एवं हंस पत्रिका के संपादक राजेंद्र यादव के बारे में कहा गया है, जिनके साथ में Mannu Bhandari जी की शादी हुई थी। और महाभोज Mannu Bhandari का बेहद चर्चित उपन्यास है, जिसके मुख्य पात्र हैं दास साहब। तो बच्चों ये चैप्टर कैसा लगा आपको? ये चैप्टर सुन करके, पढ़ करके आपको भी ऐसा लग रहा होगा कि काश कभी आपको भी मौका मिले कि आप अपने बचपन के बारे में लिख सको, अपने बचपन को याद कर सको, अपनी युवावस्था को याद कर सको, जिस युवा अवस्था से आप सब गुजर रहे हैं। तो ये जो युवावस्था का समय है ना, अपनी ऊर्जा, अपनी जोश, अपनी ज्ञान को बड़े अच्छे से जीने का, बढ़ाने का समय है। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं ये चैप्टर यहाँ पर खत्म करता हूँ। आगे चल कर के इस चैप्टर का एक फॉलो अप लेक्चर सेशन रखूँगा, जिसमें मैं इसके क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने में आपकी मदद करूँगा। तो आप मेरे चैनल का नाम ज़रूर याद रखेंगे, उसे शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, रिकमेंड करेंगे, अपने बैचमेट्स को बताएंगे। इसका नाम है New Age Coaching. तो जल्द मिलता हूँ आपसे। शुभ विदा, happy Learning.